ipl 2023 में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच खेले गए एक मुकाबले में cricket का मैदान जंग का मैदान बन गया था और खिलाड़ी बन गए थे खूंखार लड़ाके। तहजीब और तमीज के शहर लखनऊ में जमकर बदतमीजी और बवाल हुआ था। बात इतनी आगे बढ़ गई थी कि भारत के दो दिग्गज Virat Kohli और Gautam Gambhir हाथापाई पर उतर आए थे। लेकिन आखिर क्यों? आखिर इस लड़ाई की सच्चाई क्या है? आखिर इस लड़ाई के पीछे की असली वजह क्या है? काफी लंबे अरसे से सभी cricket फैंस इस सवाल का जवाब ढूंढ रहे हैं, लेकिन किसी को कुछ नहीं पता चला। लेकिन कहते हैं ना, सच छुपाए नहीं छुपता। ठीक इसी तरह इस लड़ाई की वजह, इस लड़ाई की असली सच्चाई भी ज्यादा दिनों तक नहीं छुप पाई। जी हां, Virat Kohli और Gautam Gambhir के बीच हुई लड़ाई की पूरी सच्चाई अब सामने आ चुकी है और ये सच्चाई कोई हवा हवाई नहीं, किसी और ने नहीं, बल्कि इस लड़ाई की असली वजह नवीन उल हक ने खुद बताई है। नवीन उल हक ने कहा, हम बेंगलुरु में अपना मैच खेलने गए थे, वहीं से ये सब कुछ शुरू हुआ। हमने वो मैच जीता जो बहुत करीबी था। आवेश खान ने जीत के बाद उत्साह में अपना हेलमेट मैदान पर गुस्से में पटक दिया। शायद Virat Kohli को यह पसंद नहीं आया। इसके बाद RCB की टीम लखनऊ आई। मैं नंबर 9 या 10 पर बल्लेबाजी करने गया था। तब तक हम लगभग मैच हार चुके थे, तो मुझे उम्मीद थी कि मेरी स्लेजिंग की जाएगी। जब कोई शुरुआत करता है तो मैं खुद को रोक नहीं पाता, तो मेरी Virat Kohli से काफी बहस हुई। खेल के बाद हाथ मिलाने के दौरान भी लड़ाई जारी रही। स्लेजिंग दो लोगों की ओर से हुई थी, Virat Kohli और मोहम्मद सिराज। उसके बाद Gautam Gambhir खुद को नहीं रोक पाए। इस झगड़े में वो भी उतर गए और फिर क्या हुआ ये तो पूरी दुनिया ने देखा। मतलब जो लड़ाई थी वो सिर्फ Virat Kohli और नवीन उल हक के बीच थी, उसमें Gautam Gambhir जबरदस्ती कूद पड़े थे। देखिए, Gautam Gambhir की हम एक खिलाड़ी के तौर पर और एक इंसान के तौर पर बहुत इज्जत करते हैं। Gautam Gambhir ने टीम इंडिया के लिए जो कुछ भी किया है और जन रसोई के जरिए वो जो काम कर रहे हैं, एक रुपए में खाना खिला रहे हैं, उससे हर कोई उनकी इज्जत करता है। लेकिन आपकी इज्जत आपके हाथों में होती है। Gautam Gambhir को Virat Kohli और नवीन उल हक के बीच हो रही लड़ाई को एक दिग्गज होने के नाते, एक सीनियर खिलाड़ी होने के नाते शांत करवाना चाहिए था, उसमें खुद कूदना नहीं चाहिए था। Virat Kohli ने Gautam Gambhir को कुछ कहा भी नहीं था। लड़ाई के दौरान Virat Kohli बार-बार ये कहते हुए नजर आ रहे थे कि गौती भाई, मैंने आपको कुछ नहीं कहा, लेकिन गौती तो गौती हैं। खैर, आप बताइए, इस सच को जानने से पहले आपको क्या लगता आ रहा था, गलती किसकी थी, Virat Kohli या फिर Gautam Gambhir? और Virat Kohli और Gautam Gambhir में से आपका फेवरेट कौन है? कमेंट में हमें जरूर बताएं। हमारी इस रिपोर्ट में अभी के लिए बस इतना ही। cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहें CRIC Informer.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।